हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel eteacher में। दोस्तों लेकर आए हैं कर्मचारी से रिलेटेड महत्वपूर्ण अपडेट इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू करेंगे इस वीडियो को। इस वीडियो में दो बात करेंगे। एक तो government of Rajasthan finance department द्वारा एक ऑर्डर जारी करके जो स्वीकृति ली जाती है एग्जामिनेशन में अपीयर होने की या जो ज्वाइनिंग से पहले जो स्वीकृति, तो इसको लेकर नवीन अपडेट दिया है। इसके साथ ही जो एक और casualleave से संबंधित जानकारी दूंगा कि विशेष परिस्थिति में हमें casualleave भी मिलती है, तो कौन सी विशेष परिस्थिति है उसकी बात करेंगे। चैनल में पहली बार है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आगे भी आपको एजुकेशन के अपडेट मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं government of Rajasthan finance department द्वारा 1 अक्टूबर को आदेश जारी किया गया है, जिसमें विभिन्न ऑफिसर और एम्प्लॉइज जो एडमिनिस्ट्रेशन के कंट्रोल में, जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट या अदर डिपार्टमेंट में जो नो ऑब्जेक्शन के लिए यानी अग्रिम अनुमति ली जाती है उनको विभिन्न प्रकार के एग्जाम में बैठने के लिए या अन्य सेवा में जाने के लिए, तो उसके लिए उन्होंने बात कही है कि it is observed that many officer and other employee under the administration control of finance department apply for seeking no objection either from their respective head of department or the administrative department for appearing in the examination conducted by Rajasthan Public Service Commission। यानी कि अपने विभाग में वो आवेदन देते हैं अग्रिम अनुमति के लिए कि वो किसी एग्जाम में जो बैठ रहे हैं या अपीयर हो रहे हैं, किसी अन्य सर्विस में जा रहे हैं, तो ऐसे उनके लिए डिसीजन किया गया है चेंज। क्या किया गया डिसीजन वो मैं स्पष्टीकरण कर देता हूँ। The matter has been examine and it is decided that all officers and employees of the all department under administrative control of finance revenue department no longer required to apply for seeking no objection। यानी कि अब ये डिसाइड किया गया है कि किसी भी ऑफिसर कर्मचारी को जो एडमिनिस्ट्रेशन के कंट्रोल में है यानी फाइनेंस रेवेन्यू डिपार्टमेंट के, उनको आगे अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। नो ऑब्जेक्शन यानी कह सकते हैं अग्रिम अनुमति की आवश्यकता नहीं। अगर वो किसी एग्जाम में बैठ रहे हैं या कोई नई सर्विस में किसी पद पर जो एग्जाम के लिए जो कंडक्ट हो रहा है, चाहे आरपीएससी के थ्रू हो या अदर कोई बोर्ड के द्वारा एग्जाम हो रहा है, तो उसमें बैठने के लिए उनको अग्रिम अनुमति की आवश्यकता नहीं है। और आगे बात ये कही गई है from their respective controlling officer but they would seek permission from their respective controlling officer at the time of joining। यानी कि पहले अग्रिम अनुमति की किसी भी एग्जाम में बैठने के लिए, सेलेक्ट होने के लिए अग्रिम अनुमति की आवश्यकता नहीं है, लेकिन उन्हें परमिशन की आवश्यकता है। कब? Controlling officer at the time of joining, यानी किसी भी कंट्रोल जो आपका कंट्रोलिंग ऑफिसर है, आगे अधिकृत ऑफिसर है, उससे परमिशन लेने की आवश्यकता है at the time of joining, यानी कि ज्वाइनिंग के समय आपको परमिशन लेनी है न्यू पोस्ट या न्यू सर्विस। जब आप किसी नई सर्विस में ज्वाइन कर रहे हो, नई पोस्ट पर जा रहे हो, तो आपको केवल ज्वाइनिंग से पहले at the time of joining, joining से पहले आपको पुराने वाले ऑफिस से, उसके अधिकारी से परमिशन लेने की आवश्यकता है। लेकिन जो है पहले अग्रिम अनुमति ली जाती थी no objection from their respective controlling officer, यानी कि अब उनको रिक्वायर्ड नहीं है। ऐसे सभी ऑफिसर कर्मचारियों के लिए अग्रिम अनुमति की आवश्यकता नहीं है किसी सेवा में, पद में फॉर्म भरने के लिए, एग्जाम में बैठने के लिए। केवल उनको अगर वो सेलेक्ट होते हैं किसी पोस्ट या किसी सर्विस में, तो उसको at the time of joining new post and service, उस समय उनको जो है अपने कंट्रोलिंग ऑफिसर से परमिशन लेने की आवश्यकता है। तो ये बड़ा बदलाव किया गया है कर्मचारियों के लिए। This is confirmed with the provision of circular date 1998 issue by department of personnel गौर। यानी ये doctor Prithvi secretary to government द्वारा जारी किया गया ऑर्डर है, जिसमें जॉइंट सेक्रेटरी की भी साइन है। यानी कि ये कर्मचारियों के लिए बड़ा बदलाव किया गया है कि उनको अग्रिम अनुमति की अब आवश्यकता नहीं रहेगी। केवल अगर वो सेलेक्ट हो जाते हैं किसी नए पोस्ट या पद पर तो उनको ज्वाइनिंग के समय जो है उनकी अनुमति आवश्यक है। बाकी वो एग्जाम कंडक्ट में कर सकते हैं, जो भी एग्जाम होते हैं उनमें बैठ सकते हैं, अपियर कर सकते हैं और परमिशन की आवश्यकता नहीं है। केवल अगर वो सेलेक्ट होते हैं, नई ज्वाइनिंग लेनी है तो उनको परमिशन लेने की आवश्यकता होगी। तो ये सर्कुलर जारी किया गया 1 अक्टूबर को। इसके साथ ही दोस्तों एक बात करूंगा मैं, एक और जो है महत्वपूर्ण जानकारी है कर्मचारियों के लिए special casual leave for the purpose of blood donating. अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं और ब्लड डोनेट करते हैं तो आपको एक दिन की casualleave मिलती है, ये नियम है सरकार का। तो सरकार का ये सर्कुलर जारी हो रखा है। Government of India, minister of personnel public governance, department of personnel and training, Delhi से भारत सरकार का नियम है, जिसमें 29/12/2017 का नियम है, जिसमें ये कहा गया है कि अगर सरकारी कर्मचारी कोई किसी दिन ब्लड डोनेट के लिए जाता है तो उसको एक दिन की special casualleave मिलती है। इसमें लिखा गया है the undersigned in a director refer to provision of this department, जिसमें लिखा हुआ है the provision special casual leave to a government servant who donate blood on that day. In this regard this is note that presently this rule apply only to whole blood donation and does not cover apheresis donation. It is felt that the rule should cover apheresis donation as well as since it will have the added advantage of getting blood components like platelets and plasma etc. यानी कि it has been decided that special casual leave may be granted for blood donation for apheresis blood components such as red cells, plasma, platelets, etc. Donation at licensed blood banks on at working day for that day only up to maximum of 4 times in a year on submission of valid proof of donation। यानी कि ये डिसाइड किया गया है इस रूल में कि special casualleave सरकारी कर्मचारी को मिलती है अगर वो अपने ब्लड डोनेट करते हैं, जिसमें ये भी आते हैं कंपोनेंट्स भी ब्लड के, जैसे कि रेड सेल्स है, प्लाज्मा है, प्लेटलेट्स है, इनको भी डोनेट करता है किसी लाइसेंस ब्लड बैंक को या किसी सरकारी जो हॉस्पिटल वहाँ पर ब्लड डोनेट करते हैं स्पेशल डे को, और मैक्सिमम जो है 4 टाइम मिलती है इन ए ईयर, यानी एक साल में 4 बार वो special casualleave ले सकते हैं और उनको वैलिड प्रूफ देना होता है डोनेशन का अगर वो उन्होंने ब्लड डोनेट किया है तो। इस प्रकार से ब्लड डोनेट के लिए भी कर्मचारी को स्पेशल जो है casualleave दी जाती है। ये बड़ी बात है, कई कर्मचारी को इसके बारे में पता नहीं है। तो इसके बारे में जयपुर का भी एक ऑर्डर दिया हुआ है, administration secretary of government department Rajasthan Jaipur. It has been decided that one day special casual may be granted to the government servant donation blood voluntary without taking payment for the same. Such special casual may be granted for 5 days in a year, यानी साल में 5 बार दी जा सकती है। If the employee donate blood 5 time during the calendar, यानी एक साल के भीतर अगर वो 5 बार ब्लड डोनेट करता है सरकारी कर्मचारी तो 5 बार उसे casualleave मिलेगी special. The medical officer taking blood voluntary from government servant will issue a certificate of the Effect immediately. The head of the department should then sanction special casual leave on the authorize of such certificate। यानी इस प्रकार का सर्टिफिकेट जो है डिपार्टमेंट से आप ले सकते हैं, जहाँ पर ब्लड डोनेट करते हैं तो ब्लड डोनेट के बाद आप इसको जो है आगे पेश कर सकते हैं ताकि आपको अपना डिपार्टमेंट जो है special casualleave भी ग्रांट कर सकता है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी कर्मचारियों के लिए, दो महत्वपूर्ण खबरें इस वीडियो में। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। Thank you for watching our channel E teacher.